हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सब लोगों का एक नई वीडियो में स्वागत करते हैं। और आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे आप लोगों के साथ में Works and Their Dedications कि कौन सा वर्क किसको डेडिकेट किया है। तो चलो आज की वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों। सबसे पहला William Shakespeare. Total William Shakespeare ने एक सौ चौवन सोनेट लिखे। एक सौ चौवन सोनेट में उन्होंने किस तरीके से अपने सोनेट्स को डेडिकेट किया, हम वो चीज़ आपको बताएंगे दोस्तों। तो अगर हम बात करें शेक्सपियर के सोनेट्स की, तो एक से लेकर के एक सौ छब्बीस तक, एक से लेकर वन टू वन ट्वेंटी सिक्स तक जो है शेक्सपियर ने अपने सभी सोनेट डेडिकेट किए हैं दोस्तों मिस्टर डब्ल्यू एच को। ये मिस्टर डब्ल्यू एच कौन है? इनका पूरा नाम है विलियम हर्बर्ट। क्या नाम है दोस्तों? William Herbert. और ये William Herbert Earl of Southampton, Earl of Southampton, और इन्हीं को हेनरी रॉयथस्ले भी कहा जाता है। ओके, तो दोस्तों किसके लिए अगर आपका आ जाए कि विलियम शेक्सपियर के एक से लेकर के एक सौ छब्बीस तक के सोनेट किसको डेडिकेट किए गए हैं, तो mister W H Earl of Southampton यानी कि हेनरी रॉयथस्ले विलियम हार्वर्ड के लिए दोस्तों। अगला हम डिस्कस करेंगे आपसे, अब ठीक है, एक से लेकर के एक सौ छब्बीस तक तो मिस्टर डब्ल्यू एच के लिए, ओके, विलियम हार्वर्ड के लिए डेडिकेट कर दिए। फिर बचे हुए आगे एक सौ सत्ताईस से लेकर के एक सौ बावन तक, यानी कि शेक्सपियर के जो सोनेट हैं वो एक सौ सत्ताईस से लेकर के एक सौ बावन तक, one twenty seven to one fifty two तक, वो ये ट्वेंटी सिक्स टोटल कितने सोनेट बचे, ट्वेंटी सिक्स आर डेडिकेटेड, डेडिकेट किए गए हैं <coughs> टू डार्क लेडी। ऐसा माना जाता है वो डार्क लेडी कौन थी? <coughs> मैरी फिटोन। कौन थी दोस्तों? मैरी फिटोन। फिर रिपीट करता हूँ, एक सौ सत्ताईस से लेकर के एक सौ बावन तक के छब्बीस सोनेट जो हैं वो डेडिकेट किए हैं डार्क लेडी को, और डार्क लेडी ये कौन है? मैरी फिटोन को माना जाता है। <coughs> बचे हुए कितने? दो नॉवेल बचे हैं इनके, एक सौ तिरपन और एक सौ चौवन नंबर का। तो शेक्सपियरियन सोनेट में अगर हम बात करें एक सौ तिरपन और एक सौ चौवन, यानी कि ये दो नॉवेल जो हैं वो किसको डेडिकेट किए गए हैं? एक लिटिल लव गॉड है कुपिड के लिए। किसको? लिटिल लव गॉड कुपिड को डेडिकेट किए गए। तो एक सौ एक से लेकर के एक सौ छब्बीस तक दोस्तों किसको डेडिकेट किए गए हैं? एक से लेकर के एक सौ छब्बीस तक, ओके, डब्ल्यू एच यानी कि William Herbert, Henry Wriothesley, Earl of Southampton के लिए। एक सौ सत्ताईस से एक सौ बावन तक डार्क लेडी को छब्बीस सोनेट यानी कि मैरी पिटोन, और लास्ट के बचे हुए दो सोनेट जो हैं एक सौ तिरपन एक सौ चौवन वो लिटिल लव गॉड कुपिड को डेडिकेट किए गए दोस्तों। इसके बाद शेक्सपियर की जो लॉन्ग नैरेटिव, दो लॉन्ग नैरेटिव, अ, जो है पोएम्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी हैं और इनके ऊपर मैं सेपरेट अलग से वीडियो भी बना चुका हूँ। Venus and Adonis, Venus and Adonis में टोटल लाइनें कितनी हैं? ग्यारह सौ चौरानवे लाइन्स में। ए डेडिकेट की गई हैं किसको? हेनरी रॉथस्ले को, Earl of Southampton. Venus and Adonis किसको डेडिकेट की गई है? Henry Wriothesley, Earl of Southampton. इसके बाद इनकी दूसरी लॉन्ग नैरेटिव पोएम है दोस्तों <coughs> शेक्सपियर की रेप ऑफ ल्यूक्रीस, और इसको भी डेडिकेट किया गया है हेनरी रॉथस्ले के लिए, ए भी अर्ल ऑफ साउथैम्पटन। यानी कि विलियम शेक्सपियर की दोनों कविताएँ वीनस एंड एडोनिस, इसको भी Henry Wriothesley Earl of Southampton, और रेप ऑफ ल्यूक्रीस इसको भी डेडिकेट किया गया है Henry Wriothesley Earl of Southampton. इसके बाद जॉन मिल्टन की लेसिडस, जॉन मिल्टन की लेसिडस इज डेडिकेटेड किसको? एडवर्ड किंग के लिए दोस्तों। जॉन मिल्टन की लेसिडस किसको डेडिकेट की गई है? एडवर्ड किंग। किसको? Edward King. और विलियम वर्ड्सवर्थ की प्रिल्यूड, विलियम वर्ड्सवर्थ की प्रिल्यूड ऑटोबायोग्राफिकल है दोस्तों और बहुत ही फेमस वर्क है इनका। ये किसको है dedicated? To S T Coleridge को दोस्तों। किसको डेडिकेट है ये? S T Coleridge. तो फिर रिपीट करता हूँ, जॉन मिल्टन की लेसिडस एडवर्ड किंग को डेडिकेट की गई है, वर्ड्सवर्थ की प्रिल्यूड को एस टी कॉलरिज को डेडिकेट किया गया है। इसके बाद जॉन मिल्टन के methought I saw my late espoused Sant, फिर से जॉन मिल्टन का methought I saw my late, ये अपनी पत्नी के लिए इन्होंने लिखा था। Okay, espoused Sant is dedicated, uh, his second wife, इनकी दूसरी पत्नी कैथरीन वुडकॉक के लिए। तो ये लाइन दोस्तों किसको डेडिकेट की गई है? फिर रिपीट करता हूँ, जॉन मिल्टन की बहुत फेमस लाइन है, कई बार TGT PGT के एग्जाम में ये लाइन पूछी गई है। Methought I saw my late espoused Sant, ये लाइन जो है वो डेडिकेट की है जॉन मिल्टन ने अपनी दूसरी पत्नी कैथरीन वुडकॉक को दोस्तों। इसके बाद पीबी शैली की एडोनिस, पीबी शैली की एडोनिस दोस्तों ये किसको डेडिकेट की गई? जॉन कीट्स के लिए। किसको? पीबी शैली के एडोनिस किसको <coughs> डेडिकेट है, किसको समर्पित है दोस्तों?
<coughs> जॉन कीट के लिए, ध्यान रखिएगा। और इसके बाद जॉन कीट की Endymion is dedicated to okay Thomas Chatterton. John Keats की एडायमियन किसको डेडिकेट है दोस्तों? थॉमस चैटरटन। इसके बाद नेक्स्ट हम बात करेंगे टेनि टेनिसन की okay Idylls Idylls are dedicated to prince consort. Okay, Idylls ये किसको डेडिकेट की है दोस्तों? प्रिंस कंसोर्ट के लिए। इसके बाद में टेनिसन की ब्रीक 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 पोइम ये किसको डेडिकेट की गई? आर्थर हेनरी हैलम को। टेनिसन की ब्रीक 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 पोइम किसको डेडिकेट की गई है? आर्थर हेनरी हैलम को दोस्तों। टेनिसन की मेमोरियम किसको डेडिकेट की गई है? ये भी आर्थर हेनरी हैलम को डेडिकेट की गई है। तो ब्रेक ब्रेक और मेमोरियम दोनों पोएम टेनिसन के किसको? आर्थर हेनरी हैलम को डेडिकेट है, समर्पित है दोस्तों। और अर्नोल्ड की अगर हम मैथ्यू अर्नोल्ड की बात करें तो मैथ्यू अर्नोल्ड की थायरसिस डेडिकेट की गई है टू ए एच क्लॉ। किसको? ए एच क्लॉ को दोस्तों डेडिकेट की गई थायरसिस, बहुत फेमस है इनकी। अर्नोल्ड की memorial verses is dedicated to Wordsworth. ये आप TGT में बहुत याद रखोगे इसको कि <coughs> मैथ्यू अर्नोल्ड की मेमोरियल वर्सेस किसको डेडिकेट है, तो विलियम वर्ड्सवर्थ के लिए दोस्तों। टी एस इलियट की वेस्टलैंड किसको डेडिकेट है? एजरा पाउंड के लिए। टी एस इलियट की जो वेस्टलैंड है वो किसको डेडिकेट है दोस्तों? एजरा पाउंड के लिए। इसके बाद रॉबर्ट फ्रॉस्ट की the road not taken, the road not taken is dedicated to Edward Thomas. फिर से रिपीट करता हूँ। और दोस्तों ये जो है सीबीएसई के नाइन्थ क्लास के सिलेबस में भी इस पोएम को रखा गया है, रॉबर्ट फ्रॉस्ट की the road not taken is dedicated to Edward Thomas. किसको एडवर्ड किया, किसको डेडिकेट किया गया दोस्तों? <coughs> एडवर्ड थॉमस। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही, बाकी अगले वीडियो में मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत। तो वर्क एंड Their Dedication उनके जरूर याद कर लीजिएगा, इनको किसी कॉपी पे कहीं ना कहीं नोट डाउन कर लेना।